नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC से महत्वपूर्ण अपडेट से। यहाँ पर सबसे पहले तो बात करेंगे PET 2022 official answer की को लेकर के। एग्ज़ाम तो हो गया, अभ्यर्थियों ने जैसे तैसे करके एग्ज़ाम दे लिया, जिनके सेंटर दूर थे उनको तो दिक्कतें बहुत हुई और पेपर का लेवल जो था पिछली बार से अच्छा था और चारों शिफ्ट में कुछ शिफ्ट में प्रश्न, कुछ टाइप के प्रश्न जैसे ग्राफ या तालिका वाले प्रश्न या मैथ रीजनिंग में कुछ ऐसे प्रश्न थे जो थोड़े से लेवल उनका हार्ड या इजी था। तो normalization 100% होगा। पीईटी में पिछली बार भी हुआ था, दो शिफ्ट में एक ही दिन में एग्जाम हुआ था, इस बार दो दिन में चार शिफ्ट में एग्जाम हुआ है। तो normalization 100% होगा और एक डेढ़ दो नंबर तक का भी फ़र्क पड़ सकता है। और अभी ऑफिशियल आंसर की आएगी, ऑब्जेक्शन लिए जाएंगे, उसके बाद फिर से संशोधित आंसर की आएगी। तो एक दो प्रश्नों में उम्मीद है कि उसमें या तो कॉमन नंबर दिए जा सकते हैं या फिर ऑप्शन चेंज किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे PET 2022 official answer की को लेकर के। अनऑफिशियल आंसर की यानी हमारे द्वारा जो दी गई आंसर की है, चारों शिफ्टों की हमने आंसर की आप सभी को प्रोवाइड करा दी थी और हमारी पूरी कोशिश थी उसमें कि एक या दो प्रश्नों से ज़्यादा किसी भी प्रश्न में कोई भी ऑप्शन या कोई भी ऐसे प्रश्न गलत उसके आंसर की में बदलाव देखने को न मिले, यानी पूरी कोशिश थी कि आपको सभी आंसर की सही बताया जाए सभी क्वेश्चंस के। तो ऑफिशियल आंसर की आपका इस वीक में भी आने के चांस तो है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, नेक्स्ट वीक में आने के चांस ज़्यादा हैं। फिलहाल में UPSSSC से एक ऑफिशियल नोटिस इसी सप्ताह में 100% आना है। अब वो नोटिस या तो PET 2022 की ऑफिशियल आंसर की को लेकर के हो सकता है या फिर मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा से पहले शॉर्ट लिस्ट की नोटिस को लेकर के हो सकता है या फिर UPSSSC ANM 9212 भर्ती से संबंधित हो सकता है। UPSSSC ANM 9212 भर्ती में प्रोसेस शुरू हो चुका है। जो fresh ANM selected ANM बहनें हैं उनकी जो फाइलें हैं अब कार्मिक विभाग से परिवार कल्याण विभाग को भेजा जाना शुरू हो चुका है। कैंडिडेट्स ज़्यादा है, इस वजह से सभी फाइलें एक बार में एक साथ नहीं भेजी जा सकती हैं। इसी तरह से ज्वाइनिंग लेटर या फिर ज्वाइनिंग भी सबकी एक साथ नहीं हो सकती है, वो प्रोसेस कई दिन तक चलता रहेगा धीरे धीरे उसमें उसमें और उसी के साथ साथ प्रेफरेंस वाला जो भी मैटर है, जिला प्रेफरेंस, वो प्रेफरेंस भी आपसे मांगा जाएगा। पोस्टिंग से पहले 100% मांगा जाएगा और उसके बाद जब एक बार जिला आपको मिल जाएगा तो उसके बाद फिर आपको संबंधित ज़िले में जा कर के पोस्टिंग अपनी करनी होती है, वहाँ से आपकी पोस्टिंग करवाई जाती है, वो लिस्ट भेज दी जाती है फिर उस ज़िले की। तो उम्मीद ये है कि दीपावली तक, अब देखिए ये पूरी तरह से सरकार मुख्यमंत्री जी के ऊपर निर्भर है। बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि दीपावली के पावन पर्व पर माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा कुछ एएनएम बहनों को लखनऊ में अपने आवास पर नियुक्ति पत्र ज्वाइनिंग लेटर वितरित किए जा सकते हैं, क्योंकि परिवार कल्याण विभाग में कुछ फाइलें भेजी गई हैं और उन पर जो है प्रोसेस शुरू हो चुका है ज्वाइनिंग लेटर बनाने की। तो बिल्कुल इस बात की संभावना है और एक बार जब प्रोसेस शुरू हो जाएगा तो उसके बाद फिर इसी तरह से आगे कुछ न कुछ बहनों को बुला करके ज्वाइनिंग लेटर जो है मिलते रहेंगे।
ज्वाइनिंग देखिए सभी की लगभग साथ ही होनी है, लेकिन एक दिन में नहीं हो पाएगा क्योंकि अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा है। या तो ऐसे होता है कि online join letter joining letter सबको इशू कर देते, जारी कर देते, तो वहाँ पर ये होता कि सबको एक साथ ही ज्वाइनिंग लेटर मिल जाते। बट इस तरह से क्या होगा कि फिर सबको एक साथ बुला करके ज्वाइनिंग लेटर देना है, या तो उसके लिए फिर पूरी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद ये सब चीज़ें हो सकती थी। तो ये विभाग के ऊपर निर्भर होता है। नहीं तो आप देखेंगे इससे बड़ी बड़ी भर्तियां हुई हैं जहां पर सबको एक दिन में ज्वाइनिंग लेटर दिया गया है। मैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती बता रहा हूं, वहां पे सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ, हालांकि दो चरणों में भर्ती हुई थी, इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ, सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस, एक दिन में बुला करके। हालांकि कुछ लोगों को दूसरे दिन भी और कुछ लोगों की समस्या आ गई थी, उसमें कुछ डॉक्यूमेंट संबंधित उनको बाद में भी बुलाया गया था। और इसी तरह से यहाँ पर भी ऐसा किया जा सकता है। तो अभी जो है फाइलें एक बार परिवार कल्याण विभाग को कम्प्लीटली पहुंच जाए तो उसके बाद फिर देखते हैं जो भी विभाग से अपडेट होगी आपको बताया जाएगा कि किस प्रकार से आगे ज्वाइनिंग की जो प्रोसेस है वो चलेंगे, यानी ज्वाइनिंग लेटर जो है किस प्रकार से दिए जाएंगे, प्रेफरेंस किस प्रकार से लिया जाएगा, पोस्टिंग आगे कैसे होगी। तो एक नोटिस अगर दीपावली पर्व पर नियुक्ति पत्र वितरण करना होगा तो एक नोटिस हंड्रेड परसेंट आएगी। जिन बहनों को ज्वाइनिंग लेटर दिया जाना होगा उन्हीं से संबंधित होगा, उनके नाम होंगे और इसमें ये नहीं कह सकते कि किन बहनों को सिलेक्शन, किन बहनों को बुलाया जाएगा। तो ये पूरी तरह से विभाग के ऊपर है, सरकार के ऊपर है किस प्रकार से कितने बहनों का सिलेक्शन करते हैं, किन बहनों का सिलेक्शन करते हैं। तो एक नोटिस तो ये हो सकती है। और दूसरे नोटिस हमने बता दिया आप सभी को कि पीईटी 2022 ऑफिशियल आंसर की को लेकर के। और तीसरी नोटिस यहाँ पर मुख्य सेविका भर्ती शॉर्ट लिस्टिंग की नोटिस आ सकती है, क्योंकि एग्जाम इसका बहुत ज़्यादा डिले नहीं करेंगे, दिसंबर में भी चांस हैं, दिसंबर ही मान के आप सभी अभी चले। बाकी अगर थोड़ा और डेट अगर आगे बढ़ती है तो उसी तरह से आप अपनी तैयारी करते रहिए अच्छे से, लेकिन अभी आप लोग दिसंबर ही मान के चले। और शॉर्ट लिस्टिंग की नोटिस जो है इस वीक में या फिर नेक्स्ट वीक में आ जाना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता है, या तो दीपावली से पहले आ जाए या फिर दीपावली के बाद आ जाए इसी महीने में। और अगर ऐसा नहीं हुआ, नेक्स्ट अगर मंथ चला गया तो उसके बाद फिर हंड्रेड परसेंट है कि एग्जाम डेट आपका दिसंबर से आगे बढ़ जाएगा। बाकी शाम तक जो कुछ भी अपडेट प्राप्त होगी आप सभी को बता दिया जाएगा। कुछ चीज़ें अगर और कंफर्म होंगी तो आप सभी को बता दिया जाएगा। तो ये कुल मिलाकर के एक महत्वपूर्ण सूचना थी इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सही और ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए, साथ ही साथ मुख्य सेविका की क्लासेस डेली चल रही हैं, बीच में थोड़ा सा गैप हो जा रहा है बट क्लासेज आपको रेगुलर मिल रही हैं, तो इन सभी के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। धन्यवाद।